Biryani खाना सबको बहुत पसंद होता है और biryani मेरी भी फेवरेट है, तो मैंने सोचा चलो आज रेसिपी बनाते हैं और सबके साथ शेयर करते हैं। इसके साथ मैंने एक पुदीने की चटनी बनाई है, वो भी मैं रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। चलिए तो रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ चावल लिए हैं, जिनको अच्छे से वॉश करके मैंने आधा घंटे के लिए सोक करके रख दिया है। फिर एक कढ़ाई में मैंने पानी को बॉईल किया है और उसमें चावल ऐड कर दिए हैं और थोड़े से उसमें खड़े मसाले ऐड किए। खड़े मसाले में मैंने तेज पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग और काली मिर्ची ऐड की है। इससे चावल में बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। जब तक हमारे चावल उबल रहे हैं तब तक हम अनियन फ्राई कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डाला और जब वो गर्म हो गया उसमें अनियन फ्राई होने के लिए रख दिए। जब तक हमारे अनियन फ्राई हो रहे हैं तब तक हम चावल चेक कर लेते हैं। हमें चावल को पूरा कुक नहीं करना है क्योंकि बाद में हम इसे दम देंगे, इसलिए हमें सेवेंटी परसेंट तक ही चावल को कुक करना है। फिर हम उसका पानी अलग कर लेंगे। यहाँ हमारे अनियन भी फ्राई हो चुके हैं। अनियन को भी ज़्यादा फ्राई नहीं करें वरना वो कड़वी हो जाती है। फिर पैन मैंने सेम पैन में थोड़ा सा ऑयल ऐड किया, जीरा ऐड किया, थोड़ी सी दालचीनी, लौंग और इलायची ऐड कर दी। इसमें हमने सब्जी तैयार करनी है तो फिर यहाँ मैंने प्याज ऐड कर दी। प्याज को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जब वो रोस्ट हो जाएंगी तो अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया। इसको भी हमें काफ़ी अच्छे से भूनना है। जब ये भुन जाएगी तो इसमें मसाले ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने हल्दी पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है और बाज़ार में जो biryani मसाला आता है आप वो किसी भी कंपनी का लें और वो इसमें ऐड कर सकते हैं। फिर वेजिटेबल आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। यहाँ मेरे पास गाजर थे, मटर थे, मशरूम और थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड की है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। सबको अच्छे से भून लेंगे। फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक ऐड करके इसको ढककर कुक होने देंगे। वेजिटेबल को हमें बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि बाद में चावलों के साथ भी वेजिटेबल पकेगी। जब ये थोड़ी सी कुक हो जाएगी फिर हम इसे खोलकर इसमें थोड़ा सा मैंने पनीर ऐड किया है और हाफ कटोरी मैंने इसमें दही ऐड की है। दही डालने के बाद आपको इसे चलाते रहना है वरना दही फट जाएगी, इसलिए इसको कंटिन्यूस चलाते रहना है। हमारी सब्जी तैयार है। अब हम biryani की लेयर लगा लेते हैं। तो यहाँ मेरे पास मिट्टी की बर्तन है तो मैंने उसमें बनाया है, आप किसी भी बर्तन में बना सकते हैं। उसमें नीचे घी अप्लाई कर लें, फिर उसमें चावल की लेयर लगा लेंगे। चावल की लेयर के बाद हमें biryani को सजाना है। उसमें जो हमने वेजिटेबल तैयार करके रखी थी वो ऐड कर लेंगे, प्याज जो भून कर रखी थी वो ऐड कर लेंगे और पुदीने के पत्ते ऐड कर लेंगे। पुदीने का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, इसलिए कोशिश करें कि पुदीना ज़रूर ऐड करें। थोड़ा सा धनिया चॉप करके ऐड कर देंगे। और यहाँ मैंने केसर को दूध में भिगा कर ऐड रखा था तो उसका बहुत अच्छा फ्लेवर और कलर आता है, तो वो इसमें ऐड करके फिर सेम तरीके से जितनी भी लेयर आप तैयार करना चाहें वो तैयार कर लें। फिर लास्ट वाले लेयर पर थोड़ा सा केसर वाला मिल्क, पुदीने और धनिए के पत्ते और क्रिस्पी अनियन इसमें डालकर इसको अच्छे से कवर कर दें। फिर मैंने इसको आटे से अच्छे से कवर कर लिया है। यहाँ हमारी biryani दम देने के लिए तैयार है। हमें इसे स्लो गैस पर 20 से 25 मिनट के लिए दम देना है। जब तक हमारी biryani रेडी होगी तब तक हम चटनी तैयार कर लेते हैं। यहाँ एक मैंने मिक्सी का जार लिया है, इसमें धनिया, पुदीना, हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन ऐड कर दिया है और थोड़े से इसमें मैंने भुने हुए चने ऐड किए हैं। फिर इसमें काला नमक, सफ़ेद नमक, भुना हुआ जीरा और चाट मसाला ऐड कर देंगे। थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर देंगे और तीन से चार चम्मच दही ऐड करके सबको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। फिर एक बोल के ऊपर छन्नी रख के उसमें दही ऐड करेंगे और जो मिक्सचर पीस कर रखा था वो ऐड करके सबको अच्छे से छान लेंगे। हमारी restaurant style chutney बनकर तैयार है। अब हमारी biryani भी इधर रेडी हो गई है। तो अब हम इसे खोल कर देख लेते हैं। biryani काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रही है और खुशबू भी बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है। चलिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। हमारी वेजिटेबल biryani बनकर तैयार है। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और मुझे कमेंट्स करके बताएं आपको ये कैसी लगी। Bye bye.